Hello guys, welcome back to the channel. Guys, आज हम इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे कि NEW TAX REGIME के अकॉर्डिंग आईटीआर कैसे फाइल किया जाता है। तो गाइज, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि सभी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। सबसे पहले हमें इनकम टैक्स इंडिया के पोर्टल पर लॉगिन कर लेना है। के बाद इस प्रकार से डैशबोर्ड शो होगा कि आप सर पर जाके यहाँ INCOME TAX RETURN पर राइट साइड में स्वाइप कर देना है। यहाँ फाइल INCOME TAX RETURN का ऑप्शन शो हो रहा है, यहाँ से क्लिक कर देना है। अब जैसे गाइड सेलेक्ट करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं INCOME TAX RETURN का असेसमेंट ईयर आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ से असेसमेंट ईयर हम 24-25 सेलेक्ट कर लेंगे। अब इसके नीचे जाएंगे गाइज, यहाँ से हम ऑनलाइन सेलेक्ट कर देंगे, यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। गाइज इसके बाद हमें यहाँ से इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेना है। इंडिविजुअल सेलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू कर देना है। अब कंटिन्यू जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ से हमें आईटीआर फॉर्म सेलेक्ट करने हैं कि हमें कौन सा आईटीआर फाइल करना है। तो हमें आईटीआर फर्स्ट फाइल करना है, तो यहाँ से हम आईटीआर 1 को सिलेक्ट कर देंगे। अब नीचे आ जाएंगे, प्रोसीड विद आईटीआर 1, यहाँ से क्लिक कर देंगे। गाइज यहाँ से लेट्स स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आगे बढ़ जाएंगे। अब यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है taxable income is more than basic exemption limit, यहाँ पर हमें क्लिक कर लेना है। अब यहाँ से कंटिन्यू कर देना है, इस पॉपअप को ओके कर देना है। अब यहाँ से आप नीचे देखेंगे तो पर्सनल इंफॉर्मेशन का टैब ओपन हुआ है। आपको इसी पर्सनल इंफॉर्मेशन में ही NEW TAX REGIME और ओल्ड टैक्स रिजीम को सिलेक्ट करना है। तो सबसे पहले हम पर्सनल इंफॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे। अब गाइज यहाँ पे पर्सनल इंफॉर्मेशन में एसएससी का डिटेल्स होगा और नीचे आप जाएंगे तो नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट पर सिलेक्ट करेंगे स्टेट गवर्नमेंट, आपके केस में जो भी। गाइज इसके बाद आप नीचे आएंगे, फील्ड अंडर सेक्शन 139 पर क्लिक कर देंगे। इसका मतलब ये है कि हम रिटर्न ड्यू डेट से पहले ही फाइल कर रहे हैं। अब इसके नीचे आप आ जाएंगे, यहाँ पर देखिए guys, do you wish to exercise the option under section one one five B S B C six of opting out of NEW TAX REGIME. तो अगर आप नए टैक्स रिजीम के साथ जाना चाहते हैं तो ये पहले से जो टिक्ड है नो पे, इसी के साथ आगे बढ़ जाएंगे। यदि आपको ओल्ड टैक्स रिजीम के अकॉर्डिंग आईटीआर फाइल करना है तो आपको यस क्लिक करना है। तो हमें NEW TAX REGIME के अकॉर्डिंग आईटीआर फाइल करना है तो हम नो पर ही रहने देंगे। अब जब यहाँ से हम बढ़ जाएंगे नीचे, नीचे आने के बाद राइट साइड में हमें कंफर्म का ऑप्शन हो रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे।
अब गाइज आप देख सकते हैं पर्सनल इंफॉर्मेशन कंफर्म हो चुका है। अब हमें इसके नीचे जाना है। गाइज यहाँ पे आने के बाद हमें सबसे पहले अब हम अपना फॉर्म 16 चेक कर लेना है, जो हमारे डिपार्टमेंट ने हमें दिया है कि उस फॉर्म में जो अमाउंट हमें दिया गया है और हमारा 26 AS में जो अमाउंट है वह डिफर तो नहीं है। दोनों को मैच करने के बाद ही हम अपना ITR file करेंगे। इस पर हमें गाइस सबसे पहले हमें यहाँ पर नो करना है और इसके नीचे जाएंगे तो इसे भी हमें नो कर देना है। Are you eligible to claim any other exemption from salary income, तो हमें कोई और भी एग्जेम्पशन इसमें नहीं मिलते हैं तो हम यहाँ से नो कर देंगे। इसके बाद यहाँ से गाइज हम कंटिन्यू कर देंगे। अब गाइज आप ध्यान से देखिए कि यहाँ we have prefilled this value from form 16 AIS, यानी तो हमें हमारा जो 26 AS है और AIS है, फॉर्म 16 है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे प्रीफिल्ड डाटा भर के आएगा। लेकिन गाइस यहाँ पे ये जो ग्रॉस सैलरी का डाटा आ रहा है ये गलत है, क्योंकि फॉर्म 16 में इनका डाटा दूसरा है और 26 AS और AIS को हम चेक कर लेते हैं। इसे चेक करने के बाद ही हम यहाँ पर डाटा एडिट करेंगे। आइए अब देखते हैं कि 26 AS किस प्रकार से चेक करना है। अब यहाँ पे हमें फाइल में आ जाना है, फाइल से INCOMETAX RETURN के सामने आ जाना है। यहाँ से नीचे आएंगे कि व्यू फॉर्म 26 AS, यहाँ पे क्लिक कर देना है। इस पॉपअप को कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ से I agree to the usage and acceptance of form 16, तो यहाँ पर हमें इस चेक बॉक्स को टिक कर देना है, यहाँ से प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद नीचे यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ से हमें सेलेक्ट कर लेना है असेसमेंट ईयर जो होगा 24 25 और वीज व्यू एज HTML, यहाँ क्लिक कर देना है। यहाँ से व्यू डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करके आ जाना है। यहाँ आप देख सकते हैं इनका जो एनुअल इनकम हुआ है सैलरी से, यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो रहा है गाइज नौ लाख बयासी हज़ार चार सौ साठ रुपये, जो कि इनके फॉर्म 16 में भी शो हो रहा है। आप देख सकते हैं नौ लाख बयासी हज़ार चार सौ साठ रुपये, यानी ये फॉर्म 26 AS और फॉर्म 16 जो इनके डिपार्टमेंट के द्वारा इनको मिला हुआ है, ये दोनों डाटा मैच कर रहा है। तो यानी हमें जो यह इनकम टैक्स इंडिया के पोर्टल पर प्रीफिल्ड डाटा यहाँ मिल रहा है यह गलत है, इसे हमें एडिट कर लेना है। तो एडिट यहाँ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ पे गाइज हम डाटा को एडिट कर लेंगे। फॉर्म 16 से हम इस डाटा को इंटर करेंगे, नौ लाख बयासी हज़ार चार सौ साठ रुपये।
अब गाइज डाटा एडिट करने के बाद इनका एआईएस भी आप चेक चेक कर सकते हैं। यहाँ सर्विस के सामने जाएंगे, एआईएस का ऑप्शन शो हो रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ से प्रोसीड कर देंगे। प्रोसीड करने के बाद नीचे आप आ जाएंगे, यहाँ एआईएस का ऑप्शन है, यहाँ से यहाँ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद गाइज आप नीचे जब आएंगे देखेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं अमाउंट में नौ लाख बयासी हज़ार चार सौ साठ रुपये, जो कि बिल्कुल सही है। अब ये फॉर्म 16, 26 AS, AIS तीनों का डाटा सेम है। अब हमें यही डाटा इंटर करके आगे बढ़ जाना है। अब हमने नौ लाख बयासी हज़ार चार सौ साठ रुपये यहाँ इंटर कर दिए। अब गाइज इसको इंटर करने के बाद सबसे नीचे आ जाना है। गाइज NEW TAX REGIME के अकॉर्डिंग हमें किसी प्रकार का अलाउंस नहीं मिलेगा, ना ही हमें 80C का, 80D का किसी प्रकार का हमें अब लाभ नहीं मिलेगा। अब हमें सबसे नीचे आ जाना है। सबसे नीचे आप देख सकते हैं कि स्टैंडर्ड डिडक्शन हमारे ग्रॉस इनकम से ऑलरेडी यहाँ पे माइनस हो चुका है। अब यहाँ से हम इस डाटा को कर देंगे सेव। सेव करने के बाद आप देख सकते हैं जो हमने डाटा फिल किया है वह सब यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहा है। अब इसके नीचे हम आ जाएंगे। इस साल गाइस इन्होंने रिफंड लिया था तो उस रिफंड पर इनको पैंतालीस रुपये का इंटरेस्ट मिला हुआ है। अब ये पैंतालीस रुपये का इंटरेस्ट जो मिला है यह सही है, तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये पैंतालीस रुपये का अमाउंट इनके टोटल इनकम में ऐड हो गया है। अब नीचे आके यहाँ पे हम कंफर्म कर देंगे। कंफर्म करने के बाद गाइस टोटल डिडक्शन शो हो रहा है। डिडक्शन पर हम क्लिक करेंगे तो आप जानते हैं कि डिडक्शन में हमें केवल 80 सी सी डी टू के तहत ही NEW TAX REGIME में डिडक्शन का लाभ मिलता है। तो बढ़ जाएंगे आगे। यहाँ आप देख सकते हैं ऐड 80 सी सी डी टू। अगर 80 सी सी डी टू यानी जो हमें एम्प्लॉयर के द्वारा एनपीएस में कंट्रीब्यूशन मिलता है उसे यहाँ पर हम इंटर कर सकते हैं। तो इनके केस में ऐसा कुछ नहीं है तो हम यहाँ से कंफर्म कर देंगे, यानी इनका डिडक्शन जीरो है तो यहाँ से हम कंफर्म कर देंगे। अब कंफर्म करने के बाद गाइस यहाँ आप देख सकते हैं तीन टाइप कंफर्म हो चुका है। टोटल टैक्स पेड, इन्होंने कितना टैक्स पे किया है यहाँ पे शो होगा। आप देख सकते हैं इन्होंने जितना भी टैक्स पे किया हुआ है यानी इनका जितना भी टीडीएस डिडक्ट हुआ है वो यहाँ वह अमाउंट गाइज यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो रहा है। यहाँ से हम कंफर्म कर देंगे। अब टोटल टैक्स लायबिलिटी चेक करेंगे कि इनका कितना टैक्स अभी बन रहा है।
यहाँ पर क्लिक कर देंगे गाइस। क्लिक करने के बाद हम आ जाएंगे टैक्स लाइबिलिटी में। तो आप देख सकते हैं ग्रास टोटल इनकम हो रहा है नौ लाख बत्तीस हज़ार पाँच सौ पाँच रुपये, टोटल इनकम है नौ लाख बत्तीस हज़ार पाँच सौ दस रुपये। अब यहाँ पे गाइस इनका tax payable on total income ये डाटा शो हो रहा है। यहाँ से guys health and education cess four percent का अमाउंट शो हो रहा है। यहाँ से टोटल जो इनका टैक्स बन रहा है fifty one thousand eight hundred seventy two rupees है। देख सकते हैं इनका टोटल इतना टीडीएस डिडक्ट हो चुका है दिया है। यहाँ से हम कर देंगे कंफर्म। गाइस देख सकते हैं आप नीचे यहाँ से सभी टैब कंफर्म हो चुके हैं। अब यहाँ से हम प्रोसीड कर देंगे। You need to make a payment of ten रुपये। इनका गाइस दस रुपये का टैक्स अभी भी बन रहा है, क्योंकि इन्हें पैंतालीस रुपये का जो रिफंड पर इंटरेस्ट मिला हुआ था उसी का ये दस रुपये टैक्स बन रहा है। यहाँ से हम पे नाउ पर क्लिक करके पे कर सकते हैं या फिर यहाँ से पे लेटर पर क्लिक कर देंगे। अब इसके बाद यहाँ से हम प्रीव्यू रिटर्न कर देंगे। अब यहाँ से गाइज प्रीव्यू रिटर्न करने के बाद इस चेक बॉक्स में टिक करेंगे। टिक करने के बाद यहाँ से प्रोसीड टू प्रीव्यू कर देंगे। अब आप देख सकते हैं इनका आईटीआर फाइल हो चुका है, जिसका फॉर्म यहाँ पर रिफ्लेक्ट होगा। आप पूरा फॉर्म अच्छे से चेक कर लेंगे। गाइस चेक करने के बाद किसी प्रकार से करेक्शन करना है तो आप बैक जाके डाटा में करेक्शन कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ से प्रोसीड टू वैलिडेशन पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए प्रोसीड टू वैलिडेशन पर क्लिक करने के बाद गाइस वैलिडेशन सक्सेसफुल हो गया, यानी जो भी डाटा भरा गया है करेक्ट करेक्ट भरा गया है। अब यहाँ से हम प्रोसीड टू वेरिफिकेशन कर सकते हैं। यहाँ guys proceed to verification click करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं e verify now, e verify later, e verify via I T R V. इसमें तीन ऑप्शन मिलते हैं, करते हैं। तो गाइज यदि आप ई वेरीफाई पर क्लिक करते हैं तो इनका मोबाइल नंबर आधार से अटैच अगर है तो उस पर एक ओ टी पी जाएगा आधार का, और उस ओ टी पी को यहाँ पर इंटर कर देना है। यहाँ से हम ई वेरीफाई पर क्लिक कर देंगे। चूँकि मुझे अभी ये वेरीफाई नहीं करना है तो यहाँ पर मैं ई वेरीफाई लेटर पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ से कंटिन्यू कर दूंगा। अब गाइज आप देख सकते हैं इस प्रकार से इनका ITR filing कंप्लीट हो गया है। गाइज इस प्रकार से आप NEW TAX REGIME के अकॉर्डिंग आईटीआर फाइल कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं गाइज नए वीडियो में। Thank you for watching.